Hello friends and welcome back to another video और दोस्तों एक new system map update आई है जो कि आप सब लोग के लिए बहुत ही ज़्यादा important है system map update रिक अंदर आपको themes का एक बहुत ही बढ़िया update मिलने वाला जो कि बहुत ही भैतरीन है इसके अंदर आपको theme store पूरी तरह से बदल जाने वाला है और आपको बहुत सारे features और new themes और new improvement भी आपको देखने को मिलने वाला है अगर आप MIU 11 यूज़ करते हैं या फिर 12 यूज़ करते हैं तो आपके लिए update बहुत ही important है तो वीडियो को पूरा देखेगा मैं आपको इसके changes बताने वाला हूँ तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं तो अगर आप चैनल पर नए है तो चैनल को subscribe करना बिलकूर भी मत भूलेगा और अगर आपको ये वीडियो useful लगे तो वीडियो को like जरूर कीजेगा इसकी information मैंने टेलिगरम गुट पर पहले ही दे दी थी तो दोस्तों आप मुझे follow कर सकते हैं लिंक उसका description में है सब ये update सबसे पहले पाने के लिए तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं इसी update को settings के अंदर आप system app updater के अंदर देखते हैं sorry तो system app updater के अंदर आपको दोस्तों update ये मिल जाएगी तो देखे काफी जादा आपको old सा system मिलता है और यहाँ पर आप देखेंगे तो इसके अंदर आपको इस तरह के कुछ UI मिलता है इस तरह के कुछ user interface मिलता है हाला कि मैंने अपना जो theme store है उसको बहुत time से update ही नहीं किया था तो अब दोस्तों यहाँ पर हम बात करते हैं इस theme store के बारे में आपको अगर ये update नहीं मिला तो थोड़ा सा wait कीज़े मिल जाएगा what's new में देखी काफी सारे changes हैं इसके अंदर जैसे की new improvement, dark mode और आपको new horizontal मतलब काफी सारी चीज़े हैं तो चलिए इसको update हम कर लेते हैं तो friends आजकल वीडियो डालने के बाद मैं delete कर देता हूं इसकी वज़े से क्या होता है कि मतलब काफी सारे लोग सूचते हैं कि यह delete क्यों होती है तो मैं आपको बता दो दोस्तों notification की problem चल रही है जो कि खाली मेरे साथ नहीं सभी के साथ हो रहा है सभी के पास notification बहुत ही लेट या फिर जाता ही नहीं है तो उमीद करता हूं यह जो problem है यह बहुत ही जल्द fix हो जानी चाहिए तो दोस्तों अभी हमने इसको update कर लिया तो चलिए अब देखते हैं इसके changes और आपको क्या नया इसके अंदर मिलने वाला है तो अब मैं open करता हूं थीम स्टोर को और फिर देखते हैं तो भाई थीम स्टोर हमारा पूरी तरह से बदलने वाला है और यहाँ पर आप देख स वो भी पूरा change करती है काफी बड़ा आपको preview मिलते है जिसमें आपको details अच्छी तरह से मिल जाती है और यहाँ पर अगर आप swipe करते हैं तो आपको new theme मिलती है मतलब swipe right करेंगे देखिए इस तरह से आप themes को और भी ज़्यादा explore कर सकते हैं वापा swipe करते हैं तो आप उसी theme पर आ जाते हैं तो यह feature मुझको बहुत ही ज्यादा पसंद आया और यहाँ नीचे जो आप tags देख रहे हैं तो इनको दोस्तों क्या है कि यहाँ पर आप किसी पर भी क्लिक कीजिए इससे भी आप themes को explore कर सकती जैसे की nature पर तो इससे आप अच्छी-ची themes को बहुत ही आसानी वह भी slow है इसके बाद दूसरों आप देखते हैं आपको new animations इसके अंदर मिल जाती है मतलब animation में काफी improvement हुआ है आप यहाँ पर देख सकते हैं हर एक user interface और हर एक section को बहुत ही अच्छे से change करा गया है dynamic wallpaper आपको मिलते हैं बहुत ही जादा बड़ी है जिनको आप directly download करके apply कर सकते हैं और यह wallpaper हर एक phone के आपको support करेंगे तो इसमें भी आपको एक बहुत ही बड़ी है change मिल जाता है इसके अलावा देखिए fonts वाला section हो चाहे कोई भी उसको बहुत ही तरह से recreate कर दिया गया और जो improvement है वो fastness है वो आपको भर-भर के मिल जाती है अगर आप my page के अंदर जाते हैं my page के अंदर आपको एक new option मिलता है check for update का यहां से आप theme app का सीधा update चेक कर सकते हैं यह आपको बड़िया feature मिल जाता है और आपको दोसों यह settings के अंदर देख सकते हैं यह feature मिलते हैं तो इसमें आप recommendation को off कर दीजे जिससे कि आपको ads वगर की problem भी नहीं आएगी and द दोसों जरूर update कीजिएगा काफी आपको मजा आएगा और आपको वीडियो पसंद आईए तो वीडियो को like करना मत बूलेगा मिलता हूं फिर next video में तब तक लिए thanks for watching